एक Action Hero. Hindi Movie समीक्षा। An Action Hero 2022 की हिंदी action film है, जो Anirudh Iyer द्वारा निर्देशित और tseries Films और Colour Yellow Productions द्वारा निर्मित है। इसमें Ayushmann Khurrana और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिका में हैं। फिल्म में एक एक्शन स्टार एक क्रूर राजनेता के भाई की गलती से हत्या करने के बाद भाग जाता है। An Action Hero 2 दिसंबर 2022 को रिलीज हुई थी और इसे आलोचकों से ज्यादातर सकारात्मक समीक्षा मिली, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर इसका प्रदर्शन खराब रहा। मानव एक लोकप्रिय अभिनेता हैं, जिन्हें एक्शन फिल्मों के अग्रणी अभिनेता के रूप में जाना जाता है। अपनी आगामी फिल्म की शूटिंग के लिए मानव हरियाणा के मांडोठी जा रहे हैं। विकी सोलंकी, एक महत्वाकांक्षी राजनेता जो वर्तमान में स्थानीय चुनाव लड़ रहा है, प्रचार पाने के लिए मानव से मिलना चाहता है। शूटिंग में व्यस्त होने के कारण मानव ध्यान नहीं देता। जैसे ही वह विक्की से मिलने वाला होता है, मानव अपनी नई फोर्ड मस्टैंग की डिलीवरी से विचलित हो जाता है और एक लंबी ड्राइव पर चला जाता है। क्रोधित होकर विक्की उसका पीछा करता है और उसके साथ हाथापाई करता है, लेकिन मानव उसे दूर धकेल देता है और चट्टान पर सिर पटकने के बाद कुंद बल के आघात से विक्की की मौके पर ही मौत हो जाती है। भयभीत होकर मानव यूके के पोर्ट्समाउथ में अपने घर भाग जाता है। उससे अनभिज्ञ विक्की का भाई भूरा सिंह सोलंकी, जो मांडोथी का नगर पार्षद है, उसका पीछा करने के लिए उसकी तलाश में है। हरियाणा पुलिस ने मानव की नई मस्टैंग के साइड मिरर का हवाला देते हुए निष्कर्ष निकाला कि मानव ने विक्की की हत्या में भूमिका निभाई। मानव की प्रतिष्ठा खराब हुई है और उसकी फिल्मों का बहिष्कार किया गया है। खबर यूके तक भी पहुंचती है और मानव खुद को यूके पुलिस से छिपाने के लिए मजबूर हो जाता है। बाद में वह भूरा को अपने घर पर दो ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या करते हुए देखता है। मानव घटनास्थल से भागने में सफल हो जाता है और अपने यूके वकील से मदद मांगने की कोशिश करता है, जो कोई जवाब नहीं देता है। भागने की कोशिश के दौरान मानव की कार में गैस खत्म हो जाती है और भूरा उससे भिड़ जाता है। मानव अपनी बेगुनाही साबित करने की कोशिश करता है, लेकिन भूरा नहीं सुनता और उसे मारने की कोशिश करता है। मानव भूरा को काबू करने और कार की डिक्की में बंद करने में कामयाब हो जाता है।
मदद के लिए अपने प्रबंधक रोशन पर दबाव डालने पर मानव को अंतः भूरा द्वारा दो पुलिसकर्मियों की हत्या के संभावित फुटेज को कैप्चर करने के लिए साई नाम के एक अन्य वकील और फिक्सर से मिलने का मौका मिलता है। साई मानव को फुटेज इकट्ठा करने के लिए लंदन में अपने संपर्क से मिलने के लिए कहती है। इस बीच भूरा एक टोइंग कंपनी को बुलाकर भाग जाता है, जहां वह साई का पीछा करता है और उसे मार डालता है। जब भूरा मानव को मारने वाला था तो सई के दोस्त कादिर ने उसे रोक लिया। मानव और भूरा मिलकर कादिर पर हावी हो जाते हैं, लेकिन मानव कार में बैठ जाता है और भूरा को छोड़कर फिर से भाग जाता है। भूरा एक बंधक के रूप में कादिर से मानव के ठिकाने के बारे में जानने में कामयाब हो जाता है। मानव छिपने से तंग आ जाता है और पोर्ट्समाउथ में मानव के घर के पास की कारों के डैशकैम से प्राप्त फुटेज के साथ खुद को पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है। मसूद अब्राहम कटकर डी कंपनी का एक खूंखार आतंकवादी, जिसे मानव ने अप्रासंगिक कहकर ताना मारा था, अपने आदमियों के माध्यम से उसका अपहरण कर लेता है और उसे एक छत पर ले जाया जाता है, जहां कटकर उसका इंतजार कर रहा है। काटकर मानव के साथ एक तस्वीर लेता है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह इसे मीडिया में भेजने की योजना बना रहा है ताकि यह तस्वीर सामने आ सके कि मानव के अंडरवर्ल्ड में संपर्क हैं। काटकर ने मानव को उसकी आज़ादी के बदले में उसकी पोती की शादी में प्रदर्शन करने के लिए कहा। भूरा आता है और मानव के डांस नंबर को बाधित करता है, लेकिन कटकर के आदमी बंदूक की नोक पर उसे पकड़ लेते हैं। पूछताछ के बाद कटकर भूरा को मानव को मारने की सलाह देता है। काटकर के साथ मानव की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। जैसे ही भूरा गोली चलाने वाला होता है, मानव उसका ध्यान भटका देता है और झड़प में कटकर की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। कटकर के आदमी सतर्क हो जाते हैं और उन दोनों को मारने के लिए पहुंचते हैं। मानव और भूरा एक दूसरे पर हमला करने से पहले कटकर के आदमियों को हराने में कामयाब होते हैं। अपनी नई आंतरिक शक्ति के साथ मानव भूरा को हरा देता है और घायल कर देता है। बाद में मानव ने भारतीय दूतावास के साथ एक सौदा करने की योजना बनाई ताकि यह कहानी पेश की जा सके कि सरकार ने मानव की स्थिति का इस्तेमाल किया और उसे काटकर को ट्रैक करने और मारने का मिशन सौंपा। इस प्रकार उसे कारावास से बचाया गया।
शुरू से ही उसकी बेगुनाही के बारे में पूरी तरह से जागरूक होने के बावजूद भूरा ने अहंकार के कारण उसे छोड़ने से इनकार कर दिया। कोई विकल्प नहीं बचा होने पर मानव भूरा को मार देता है और उसकी योजना सफल हो जाती है। वह भारत लौटते हैं और खुद को मुंबई हवाई अड्डे के बाहर अपने प्रशंसकों और जनता के अभिवादन से घिरा हुआ पाते हैं।